Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty of abhimanu IAS। और आज यहाँ पे हम जो हमारी प्रीवियस ईयर डिस्कशन है, इसमें सेशन हमारा सेवन है। इससे पहले आपने बहुत सारा you know interest दिखाया राइट इस सेशंस के अंदर जिसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। तो आज हम आगे उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हैं और क्वेश्चन नंबर 59 यहाँ पे अटेम्प्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 59 प्लीज स्टूडेंट यहाँ पे आप अटेम्प्ट कीजिए फटाफट से। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर 59 अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट। हाँ जी, क्या बोलता है? A light and heavy body have equal momentum, which one has greater kinetic energy. कहता है अगर आपका मोमेंटम, बेसिक साइंस का क्वेश्चन है स्टूडेंट, मोमेंटम सेम हो तो काइनेटिक एनर्जी के बारे में इसने पूछा है कि किसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी। बताइए किसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी स्टूडेंट, किसकी ज़्यादा होगी बताओ। वीडियो को पॉज करना है फिर आंसर करना है स्टूडेंट, ठीक है। तो किसकी ज़्यादा होगी? लाइट बॉडी की। ऑब्वियसली लाइट बॉडी की जो है काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। ओके ओके, let's see. हाँ जी, तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट यहाँ पे हम। हाँ जी, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन पढ़िए यहाँ पे, ध्यान से पढ़ो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। तो क्वेश्चन क्या कहता है? In the binary number system, in the binary number system one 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 क्या रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट? कंप्यूटर का वो है ये, ठीक है। तो जब आप कंप्यूटर की क्लासेस लगाओगे ना स्टूडेंट, तब आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा बाइनरी नंबर सिस्टम, ठीक है। तो किसको रिप्रेजेंट करते हैं? ये सेवन को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। जब आप इसकी कैलकुलेशन करोगे तब आपको पता चलेगा दिस रिप्रेजेंट सेवन नंबर, ठीक है स्टूडेंट। ओके ओके, आगे आप सिक्सटी वन पे चलिए। हाँ जी, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बेसिक साइंस का क्वेश्चन है। हाँ जी, पढ़ो क्वेश्चन, पढ़ो आप फटाफट से क्वेश्चन पढ़ो सिक्सटी वन पढ़ो, क्या क्वेश्चन है। कहता है which of the following are the primary lymphoid organs. कहता है प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स कौन कौन से हैं ये बताना है। तो कौन कौन से स्टूडेंट? दो है ना, ये आपको बेसिक साइंस में मैंने पढ़ाया था, bone marrow and thymus. See here student, bone marrow क्या है? बोन मैरो के अंदर जो हमारी बाकी इम्यून सेल्स है, जैसे हमारी बी सेल्स हैं, है ना, एंटीबॉडीज होती हैं हमारी, ठीक है, टी सेल्स हैं, ठीक है, और हमारी आरबीसीज हैं, ठीक है, ये सारे टाइप की जो सेल्स है हमारी डब्ल्यूबीसी सेल्स है, they all are formed in the bone marrow and bone marrow is the stem cell, ठीक है। स्टेम सेल किसको बोलते हैं? एक ऐसी सेल्स स्टूडेंट जो आगे फर्दर डिफ्रेंशिएट करती हूँ into other type of cells या फिर न्यू सेल्स, ठीक है, ओके। और लाइफ टाइम ये जो है ये क्या करती रहती है, बनती रहती है हमारी बॉडी के अंदर कंटिन्यू लगातार जो है लाइफ टाइम क्या बनती रहती है, डब्ल्यूबीसी बनती रहती है, ठीक है, लगातार हमारे आरबीसी सेल्स बनती रहती हैं, ठीक है, फॉर our immune system, ठीक है, एंड ब्लड। तो यहाँ पे वन एंड टू। थाइमस क्या चीज़ है स्टूडेंट? थाइमस जो है वो हमारे हार्ट के पीछे वाली साइड, ठीक है, एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है। ये ज़्यादातर एक्टिव, ये ज़्यादा एक्टिव होता है स्टूडेंट चिल्ड्रंस के अंदर, ठीक है। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं ये फैटी टिश्यू, टिश्यू के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इसका मेनली काम होता है स्टूडेंट कि जैसे यहाँ पे बी सेल्स, टी सेल्स मैंने बताया ना आपको जो बोन मैरो में बनती हैं, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी सेल्स जो हैं बनने के बाद वो मैच्योर हो जाती हैं एक्सेप्ट टी सेल। जो टी सेल है ना स्टूडेंट हमारी, ये मैच्योर होती है किसके अंदर जाके, थाइमस के अंदर जाके मैच्योर होती है। कहाँ पे जाके मैच्योर होती है स्टूडेंट? थाइमस के अंदर जाके ये मैच्योर होती है, ठीक है। तो इसका थाइमस का मेन काम क्या है, यहाँ पे टी सेल्स जो है वो मैच्योर होती हैं। तो बनती वो कहाँ पे है, बनती वो बी सेल्स में ही है, ठीक है, बट सॉरी बोन मैरो ही है, में ही है, बट वो मैच्योर कहाँ पे होती है स्टूडेंट, थाइमस के अंदर। कहाँ पे मैच्योर होती है, थाइमस के अंदर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन एंड टू जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, ओके ओके। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर sixty two, sixty two number question attempt कीजिए स्टूडेंट, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है स्टूडेंट, तो पढ़िए, बहुत ज्यादा एग्जाम में ये पूछा जाने वाला क्वेश्चन। कहता है aflatoxins, toxins are produced by which of the following, ठीक है। एफ्लाटॉक्सिन्स कौन प्रोड्यूस करते हैं स्टूडेंट, क्या बैक्टीरिया, फंगस, एल्गी, वायरस, कौन प्रोड्यूस करता है स्टूडेंट बताओ फटाफट से, कौन प्रोड्यूस करता है? फंगस प्रोड्यूस करता है। जहां पे भी फंगस बन जाती है वो एक टॉक्सिन रिलीज करती है, that we called aflatoxin, ठीक है, ओके। तो 63 नंबर यहाँ पे क्वेश्चन आप पढ़िए यहाँ पे स्टूडेंट और अटेम्प्ट कीजिए 63 नंबर क्वेश्चन।
कहता है which of the following natural food colours is most commonly added in butter and cheese. Butter and cheese के अंदर स्टूडेंट कौन सा ऐसा नेचुरल हमारा क्या है फूड कलर है जिसको हम ऐड करते हैं, नेचुरल है स्टूडेंट, नेचुरल, ठीक है। तो पहला कहता है एनाटो, दूसरा पेपरिका, बेटिमिन, बेटिनिन एंड पेंडन, ठीक है। तो ये सारे के सारे कौन से हैं, हमारे केमिकल्स हैं, सिर्फ एक्सेप्ट अनाटो। अनाटो क्या है हमारा एक नेचुरल फूड कलर है स्टूडेंट, एनाटो, ठीक है, जिसको हम ऐड करते हैं बटर और चीज़ के अंदर। फैक्ट है स्टूडेंट, है ना, पता है पता है, नहीं पता नहीं पता, तो ऐसे फैक्ट्स जो हैं स्टूडेंट्स उनको रेडी कर लेने चाहिए। यार स्टूडेंट, अभी मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट शायद में भी कमेंट भी करें इस बात के लिए कि मैं फैक्ट कैसे रट ले, कहाँ से रट ले फैक्ट। सी यार स्टूडेंट, रटना नहीं होता है, रटना नहीं होता है। जब आप बेसिक्स बुक्स पढ़ते हो ना स्टूडेंट, बेसिक बुक्स आप जब पढ़ते हो तब उनके अंदर ये सारे फैक्ट्स कवर हो जाते हैं आप, ठीक है। बट, बट कंडीशन यहाँ पे ये है कि आप बेसिक नोट्स के नोट्स ज़रूर बनाओ, जो आपके बेसिक बुक्स हैं ना उनसे आप फैक्ट्स के नोट्स ज़रूर बनाओ, ठीक है, because they are very helpful to solve such type of question, ठीक है। Okay okay, let's see further. Question number 64 बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि उस टाइम पे ये मूवी भी आई थी, ठीक। तो पढ़िए इस क्वेश्चन को, क्या है। कहता था पा इन, अ, 2009, 2009 में आपको पता है एक पा अमिताभ बच्चन की एक मूवी आई थी, ठीक है। और उसमें एक उसको ना, अ, रेयर डिजीज होती है स्टूडेंट, ठीक है, एक बहुत ही रेयर काइंड की उसको डिजीज होती है। इसमें क्या होता है, वो टाइम से पहले ही उसके अंदर ओल्ड एज के सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं, है ना। जैसे ओल्ड एज नहीं आती आपके अंदर उस टाइम पे, देखो आपके मसल्स जो हैं बहुत वीक हो जाते हैं, स्किन पे रिंकल्स आने शुरू हो जाते हैं, right. Childhood characters by dramatic premature ageing, ठीक है, बचपन में ही आपके क्या आनी शुरू हो जाती है स्टूडेंट, एजिंग आनी शुरू हो जाती है। इस टाइप के डिसऑर्डर को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट, क्या कहते हैं इस टाइप के डिसऑर्डर को, ये आप बताना है आपके अंदर क्वेश्चन के अंदर। तो क्वेश्चन पढ़ो स्टूडेंट, ठीक है, फिर आंसर करो। ओके, तो कौन सी, कौन सी डिजीज थी स्टूडेंट बताओ, कौन सिंड्रोम, नो, नहीं, प्रोजेरिया। उस डिजीज को हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट, प्रोजेरिया। It means कि जब आपके, जब आपके एज मतलब you know childhood time के अंदर ही आपको बहुत ही ड्रामेटिक तरीके से प्री मेच्योर एजिंग के कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर सिम्टम्स दिखाई देने शुरू हो जाएं, उस, उस बीमारी को हम बोलते हैं प्रोजेरिया, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, ठीक है, करते हैं फर्दर। 65 नंबर क्वेश्चन पढ़िए आप यहाँ पे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है यहाँ पे, है ना, हम डेली बेसिस पे यूज़ भी करते हैं, है ना। फ़ोन के अंदर किसी को टाइप करने का मन ना करे तो वो ही सेंड कर दो, है ना। ठीक है, तो ऐसा सा क्वेश्चन है 65 नंबर क्वेश्चन, कहता है in computer terminology little text based faces, ठीक है, इमोजीज की यहाँ पे बात कर रहे हैं ये, objects that help give the reader a sense of the writer's feeling behind the text are known as what. उनको क्या बोलते हैं स्टूडेंट हम? उनको हम बोलते हैं इमोटोन, ठीक है, इमोजीज बोलते हैं वैसे हम शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है, ओके ओके। तो B option is the correct option. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। आई होप कि अगर दोबारा कभी ऐसा क्वेश्चन रिपीट हो जाता है हमारे 2023 वाले एग्जाम में तो नो डाउट आप फटाफट से ऐसे कर दोगे, है ना, मिनट में लगाओगे, कहोगे ये दो नंबर तो पक्के यार, बाकी उनके तो पता नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन हम पढ़ते हैं six, question sixty six number question पढ़िए, मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देती हूँ यहाँ पे। हाँ जी, अब पढ़ो आप, ठीक है, तो सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन पढ़ो फटाफट से। अच्छा, which of the following is not the correct, correct नहीं है, नॉट जब भी आ जाए उसको हमेशा आप हाईलाइट करके पहले ही रख लो, ठीक है, सो दैट आपका क्वेश्चन जल्दी जल्दी जल्दबाजी में गलत ना हो, ठीक है। ओके, तो पढ़ो, कहता है which of the following is not correctly match. कहता है सिनविटेज a computer problem, problem, gigaflops a measure of computers performance, Gnutella a challenge response test that determines whether a user is human or a automated bot. Next है favicon a small website icon. तो कंप्यूटर का कोर्स है, क्वेश्चन है स्टूडेंट, तो ऑब्वियसली डी हमारा करेक्ट है, सेकंड भी करेक्ट है, ए भी करेक्ट है, सी इज द रॉन्ग। ये peer to peer, peer to peer जो हमारा नेटवर्क होता है ना, उसको शेयर करने में हेल्प करता है, शेयरिंग में हेल्प करता है ग्नूटेला, ना कि चैलेंज रिस्पॉन्स है ये, ठीक है। ओके ओके, तो आगे मूव करें फर्दर। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 67 देखिए यहाँ पे। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 67 पढ़ो भाई, 67 नंबर क्वेश्चन कहता है the department of currency management RBI receives notes from four currency note printing press. चार करेंसी नोट प्रिंटिंग प्रेस है स्टूडेंट हमारे पास, ठीक है, कितनी है? चार। Four currency note printing presses है in the country. Two of the currency note printing presses are owned by the government of India and two are owned by the Reserve Bank of India. Which, which of the following is not the amongst? Not पूछा है स्टूडेंट, ना कि अमंगेस्ट पूछा। तो आंसर कर जो करो स्टूडेंट फटाफट से। हाँ जी, आंसर करो।
आंसर करो। तो कौन सी है? सेलबोनी में है, ठीक है, मैसूर में, देवास में, हैदराबाद में नहीं। हैदराबाद के अंदर हमारी कोई करेंसी नोट प्रिंटिंग प्रेस नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। ओके ओके, हाँ जी, आप 68 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए फटाफट से, ठीक है। 68 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कहता the first bank note issued by the Reserve Bank of India in January 1938। 1938 में हमारा पहली बार आरबीआई बैंक जो है वो पहला आरबीआई जो है हमारा पहला बैंक नोट इशू करता है 1938 के अंदर। Was bearing the portrait of which of the following, जैसे आज के हमारे हर एक नोट के ऊपर गांधी जी की फोटो लगी होती है ना, उसमें से पूछ रहा है कि उसके ऊपर किसकी पोर्ट्रेट था, ठीक है, किसकी फोटो थी उस टाइम पे। क्वीन विक्टोरिया की नहीं, क्वीन विक्टोरिया की हमारे कभी भी नोट के ऊपर प्रिंटिंग नहीं हुई, जॉर्ज फाइव की, एडवर्ड की भी नहीं, जॉर्ज सिक्स की क्या था, पोर्ट्रेट हुआ था उसके ऊपर नोट के ऊपर, ठीक है, ओके, हाँ जी। तो क्वेश्चन नंबर पढ़िए 69। हाँ जी, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है स्टूडेंट, क्या इकोनॉमी का क्वेश्चन है ये, ठीक है। हाँ जी, क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से, क्वेश्चन को पढ़ना है और फिर अटेम्प्ट करना है, ठीक है। क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। हाँ जी, क्या क्वेश्चन है? कहता है consider the following statements regarding the high powered money. High powered money के बारे में वो बात कर रहा है यहाँ पे। कहता है पहली statement, it is the total liability of monetary authority of India. दूसरी स्टेटमेंट है it consists of currency notes and coins in circulation with public and vault cash of commercial banks and deposits held by the government of India and commercial banks with RBI. पहले में कहता है कि ये एक लायबिलिटी है of monetary authority of India. High powered money जो होती है स्टूडेंट, ऑब्वियसली वो लायबिलिटी होती है किसके ऊपर, हमारी किसके ऊपर होती है, अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ऊपर, मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ऊपर। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। अच्छा, हाई पावर्ड मनी के अंदर क्या चीज आती है स्टूडेंट? हाई पावर्ड मनी के अंदर जितनी भी हमारी करेंसी सर्कुलेट कर रही है पूरी इंडिया के अंदर, जो सर्कुलेट कर रही है सुबह से लेकर शाम तक, एक के पास से दूसरे के पास, दूसरे से तीसरे के पास, है ना, वो सब कुछ। और जो कैश पड़ा हुआ है बैंक के अंदर, जो वॉल्ट कैश पड़ा हुआ है, डिपॉजिट्स हैं किसके रखे हुए हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, कमर्शियल बैंक्स के जितने भी डिपॉजिट्स हैं विद आरबीआई, ये सारे का सारा क्या है, हाई पावर्ड मनी है। थर्ड क्या कहता है, deposits are not refundable by RBI on demand from deposit holders. No, ऐसा नहीं। अगर कोई डिपॉजिट होल्डर अगर अपना कैश डिमांड करे, ठीक है, तो ऐसा कभी नहीं होगा कि आरबीआई जो है उसको रिफंड नहीं करेगा, ठीक है, ऐसा कभी भी नहीं, उसको पैसे देने ही पड़ेंगे। तो कौन सी स्टेटमेंट सही है इसमें से student? One and two is a is a correct statement. Total liability है, ठीक है, क्योंकि एसेट वो हमारा है, ठीक है, और इसमें सारी की सारी करेंसी है हमारी इंडिया की, जितनी भी सर्कुलेट करेंसी है वो सारी की सारी इसमें इन्वॉल्व है। तो that's why student one and two option is the correct option, ठीक है, यहाँ पे ओके। सेवेंटी नंबर लास्ट क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट हमारा, पहले आप पढ़ लीजिए क्वेश्चन फिर समझते हैं इस चीज को। तो कहता है consider the following statements regarding managed floating exchange rate. क्या चीज होते हैं मैनेज्ड फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट का मतलब होता है स्टूडेंट कि गवर्नमेंट जो है वो कभी भी मार्केट के अंदर इंटरफेयर नहीं करती। वर्ड से समझो स्टूडेंट आप, manage floating exchange rate, exchange rate का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, जितना भी एक्सचेंज होता है डॉलर रुपीस के अंदर है ना, जो भी एक्सचेंज होता है, क्या गवर्नमेंट उसको मैनेज करती है या उसको फिक्स करती है? नहीं, हमारी गवर्नमेंट उसको दो तरीके से हैंडल करती है। वो फ्लेक्सिबल है, ठीक है, हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट डॉलर का एक्सचेंज विद रुपीस है ना, वो फ्लेक्सिबल है according to demand and supply of market, it is flexible, ठीक है, ये कम ज्यादा होता रहता है, गवर्नमेंट कभी इंटरवेन नहीं करती। बट अगर इन्फ्लेशन हद से ज्यादा बढ़ जाए, जो एक हमारी जो हमने एक टू से लेकर सिक्स तक का जो बार सेट किया हुआ है, अगर वो उसको क्रॉस करती है, आफ्टर that government जो है, या मैं कहूँ कि आरबीआई जो है वो इंटरवीन करेगी यहाँ पे by selling, by selling and purchasing of, by selling and purchasing of government securities, ठीक है स्टूडेंट। अभी आई हो आई आई थिंक आपको समझ में शायद मे भी ना भी आया हो, क्योंकि आप फ्रेशर्स हो सारे के सारे, जिसने क्लासेस लगाई होंगी पहले इकोनॉमी की उसको समझ में आ गया होगा, नहीं भी लगाई कोई बात नहीं, हमारी इकोनॉमी की क्लास में सर आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ बताएँगे, ठीक है, कि managed floating exchange rate system क्या चीज़ होता है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके ओके।
तो सी स्टूडेंट, पहला कहता है it is the mixture of fixed and flexible exchange rate, जैसे मैंने आपको बताया है ना, तो ये मिक्सचर है किसका, फिक्स्ड का भी और फ्लेक्सिबल का। फिक्स्ड क्यों है? क्योंकि गवर्नमेंट ने इन्फ्लेशन फिक्स में करके रखी हुई है। फ्लेक्सिबल क्यों है? क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर मार्केट के अंदर डॉलर विद रुपीस का ये, ये जो एक्सचेंज है वो चलता रहता है, है ना, उसमें गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करती। कब तक नहीं करती? जब तक कि इन्फ्लेशन का जो हमने बार सेट किया टू टू सिक्स वाला वो क्रॉस नहीं हो जाता, ठीक है, उसके बाद ही गवर्नमेंट इंटरवीन करेगी उसमें। कहता है it is also called dirty floating. फिर कहता है कि India's exchange policy has not yet shifted to managed floating exchange rate. Obviously हमारी इकोनॉमी जो है वो अभी तक शिफ्ट नहीं की है स्टूडेंट मैनेज पे। मैनेज का मतलब होता है स्टूडेंट कि टोटली आप, अ, उसको इकोनॉमी को किसके ऊपर छोड़ दो, मार्केट के ऊपर, मतलब कि डिमांड एंड सप्लाई पे उसको छोड़ दो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये इसी की बात कर रहे हैं। हाँ जी, अच्छा फोर्थ कहता है under this system the government central bank do not intervene to buy and sell foreign currencies in an attempt to moderate exchange rate movement. तो इसमें पूछा उसने इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है स्टूडेंट, उसने इनकरेक्ट, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी उसने यहाँ पे इनकरेक्ट। तो आंसर बताइए आप यहाँ पे इनकरेक्ट क्या होगा, क्या होगा इनकरेक्ट? इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? फोर्थ स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, बिल्कुल इनकरेक्ट है। थ्री एंड फोर स्टेटमेंट जो है वो स्टूडेंट वो हमारी इनकरेक्ट है। थर्ड देखो, कहता है India's exchange rate has not yet shifted to managed floating system, ठीक है, तो इनकरेक्ट नहीं, इंडिया जो है, ठीक है, इंडिया जो है already managed floating rate system क्या कर रहा है यहाँ पे फॉलो कर ही रहा है, जैसे मैंने आपको बताया। तो तीसरी भी इनकरेक्ट होगी एंड फोर्थ भी इनकरेक्ट होगी स्टूडेंट। तो दैट्स वाई ऑप्शन जो है हमारा वो कौन सा सेट बनेगा, थ्री एंड फोर, ठीक है। तीसरा और चौथा ऑप्शन नॉट करेक्ट है स्टूडेंट, बाकी सारे के सारे क्या है यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है स्टूडेंट। आई होप कि स्टूडेंट आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे लग रहे होंगे जितने भी हमारे सेशन चल रहे हैं यहाँ पे। और स्टूडेंट अगर आपको फुल कोर्स यहाँ पे यू नो अगर आपको बैच ज्वाइन करना है जिसमें हमारे लाइव रिकॉर्डेड क्लासेस यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, ठीक है, बैच जो है ऑनलाइन भी है और ऑफलाइन भी है। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेरी है स्टूडेंट तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर दिया होगा, उस पर आप कॉल कर लीजिए और इवन आप रजिस्टर भी कर सकते हो फॉर दैट बैच। इवन हमारा फर्स्ट नवंबर से एक न्यू बैच भी स्टार्ट हो रहा है फॉर द पंजाब पीसीएस, तो आप उसमें भी एनरोल कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, मैं यहाँ पे लेक्चर, अ, यहाँ पे ओवर कर रही हूँ, ठीक है students. Have a nice day, thank you, thank you so much.